हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल देखिए आप लगों की काफी क्वरीज थी कि मैं आपको एक फूर्ट प्लांट के बारे में बताऊं कि उसकी बिट्टी को कैसे हटाया जाता है तो हलाकि बहुत बारिश हो रही और बड़ी मुश्किल से मैं यह कह सकत कि मैं किन-किन चीजों का ध्यान रखती हूं और देखिए आज में एक स्वीट था ही करोंदा के पौधे जो मैंने मंगा था उसके मिट्टी को हलाकि मैंने कैटिमॉन मैंने लगा दिया था पर एक आपके लिए बचा की रखा देखिए टाइम से पौधे को लगाना भी बह संद्धै तो प्लीजी ज़्यादसे जढाए लाइक कीजिए शेय्ट की जो सब्सक्राइब कीजिए देखिए मुगे बचीशर लगाव से ज्यादा लाइक करते कड़े मिलता है तो आज में इस सी ब्लांट के पहले जब मैंने खरीदा था इसे और मेरे मैंने कहा था कि मेरी काफी लेट डिलिवरी हुई थी या जो भी एक कुछ रीजन रहा था फेस्टिवल से जनके जैसे तो मेरा प्लांट्स बिल्कुल यलोईश पत्या हो गई थी तो मैंने यही कहा था कि ठीक हो जाएगा इसलिए म मेरे पास यह पौधा है था काफी कंडिशन इसकी खराब हो गई थी और आप देखिए कितना हरा भराव पूरा बुशी हो गया है और नए फुटाव भी शुरू हो गए इसलिए हम कहते हैं कि जो बारिशों के दिन होते हैं यह फैब्री का सीजन होता है हमेशा प्लांट के बजरी टाइप जो होती है वो थी तो एस इस पौधे को आप लगा दिये को चैट करने की ज़रूरत नहीं है तो step by step में आपके साथ शेयर करूंगे कि इस पॉलेथिन को हटाकने से लेकर वहां तक तो देखिए इस तरीके से जैसे कि मेरा यह प्लांट आया था बस मैंने आ थोड़ा से इसमें देखिए काटे हैं तो भड़ा स्विश्चली ध्यान से काम करना पड़ेगा कभी भी पॉलेथिन को ऐसे नहीं खीचे जैसे कि यह कभी भी गलती मत करना यह तो फिर भीश हो सकता है मेबी इस समय गीला है रूट बाउंट तो निकल जाए जो संडी सोयल हैंगी पूरा वीडियो आप ध्यान से देखिए और साथ ही कभी भी इसको हमेशा सीजर से खुलने की कोशिश कीजिए यहां से सावधानी पूरो कट करने की ज़रूरत है अकसर हम को करता है ऐसे पकड़ा मैंने देखा है जो माली लोग भी करते ना बस ऐसे लिया और उसे निकाल और लगा दिया वैबी हो सकता है अब पहमेशा साही हो लेकिन जकलती से अगर उसका रूट बाउंड नीचे से क्या होता है अगर पूरा रूट बाउंड टाइट बंदा हुआ तो कोई दिक्कत नहीं लेकिन बीच में से अगर लूज वगान तो वह क्या होगा तरीके से आपको सीधा सीधा कट करना है यह देखें इस तरीके से इसको साफधानी से निकालना है निकलने के बाद आप आप देखेंगे कि आप देखिए कि इसमें काफी सारी रूट्स नई डवलप हो रही है और पौधा तभी एकदम से हल्दी हो गया तो देखिए वैसे भी जो ही बेरा काफी हाड़ी प्लांटर इस समय पौदे बहुत अच्छे से सर्वाइब करते हैं तो यह निकालने के बाद हम नेक्स प्रोसेस करेंगे अब देखिए इसमें थोड़ी चिकनी मिट्टी है अगर मैं इस चिकनी मिट्टी को दालें बहुत सारे टाइप के वीडियो डालें मिट्टी को लेकिन जब आपके कमेंट्स आते हैं कि हमारे पौदा चल नहीं रहा है सर्वाइब नहीं कर रहा है या फिर कुछ टैम लगाया 20-15-20 दिन बाद उसकी लीव्स बने लग गई तो इसलिए न छोटी-छोटी साथ में रूट्स आ रही है यह देखें अगर मिट्टी के साथ इस तरीके से रूट आएगे और मैं साइट साइट से इसको निकालती जाओ तो हमारा प्लांट डेमिल्स होगा जल्दी काम तो हो जाएगा बट करना भी कहा है इतनी जल्दी का इसके लिए मैं जो काम करती अगर जमीन में लगाने जैसे एक डेड़ बायर डेड़ पुट का जो गड़ा बनाते आप उसको कर लिजे गमले में भी आपको बहुत सारे काम करने अपनी खट्टे कर लिजे तो इस तरीके से जो है आपने अपना रूट बाउन आसानी के देखें कितनी अच्छे से निक десятillALD में बारिद एक तिजन पर फूटिंग भी करें वाट अगर स्ट्रीम कंडिशन साजाती बहुत ज्यादा गर्मी हो जाती है बहुत ज्यादा बारी करती है जैसे की इस समयala बारिष हो जाती है तो हमारे जो यह toолько सब जोेड़ें आप इसको नेय를 कर देंगे मैं Lightня जो प मिट्टी में इसको लगा रहे हैं वहां तेजी से एक्वाइर करने लगी जल्दी हमारा पौदा ग्रोथ करेगा और अगर इसको हमें डायरेक्ट ऐसे लगा दिया तो रूट्स को थोड़ा सा बाहराने में प्रॉब्लम होती है और हमें टाइमिंग लगेगा हमारे पौदे को और यह बकेट में उसमें आप पानी डालिए और इसको लग दीजिए और देखिए फ्रेंड्स यह जो मैंने इना बकेट रख ली है और यह मेरा है प्लांट और यह इस बकेट के अंदर जाएगा और यह करेगा थोड़ी देर के लिए रेस्ट मुझे कुछ नहीं करना है य और जादा कोई मशक्कत नहीं करनी है देखिए फ्रेंड्स मेरे प्लांट ना इस तरीके से खराब हुआ था यह देखिए जबकि जबकि ऐसा कभी होता नहीं इस बार जो एक्स्ट्रीम कंडिशन पर गर्मी थी ना उसका रूट बाउन नया पौदा था लगाया तो मैंने बहुत कम मिट्टी थी तो इसे हटाया नहीं मुझे लगा कि चलिए इतना ज्यादा जरूरी नहीं है ऐसा नहीं प्लांट में कुछ दिन ग्रोथ की उसके बाद इसकी जड़े इसमें से बाहर निकल पाई अगर इसका रूट बाउंड मैंने थोड़ा सा लूज किया हुआ ह कि ऐसा मैं यह नहीं कहती कि आप जो भी पौधे लगाएंगे उन सब में ऐसा हो जाएगा इसा नहीं होगा बट हमें अपने प्लांट की सेफटी मैं यह अपने एक्सपीरियंस के साथ आपके साथ शेयर करें थोड़ा सा कर आप रूट बाउंड को लूज कर देंगे एक्स आपके बाद क्या होगी जड़े खराब होने का डर बहुत ज्यादा होता है यानि कि जड़े सौगी हो जाएगी उसमें पानी इसकी वज़े से हो सकता है पानी आपका महा पर रुख जाएगा और आपके पौधों को नुकसान कर सकता है इस बार मैंने 14 फ्रूट प्रूट लगाएं 14 से जादा ही हो गए 16 हो गए तो मैंने इस काम को जरूर किया ताकि क्योंकि देखिए मैं आजकर एंवार्मेंट में बहुत चेंज़े जा रहे हैं तो एक्स्ट्रेम कंडिशन से हमें अपने पौधों को बचाने के लिए इस प अपने पौधे को कम से कम चार मिनिट हो चुके हैं और देखिए पेशन्स रखना पड़ेगा यहां पर रखा हुआ है और धीरे-धीरे इसका रूट बाउंट लूज हो रहा है और यह देखिए अगर जल्दबाजी नहीं करनी है कुछ भी नहीं करना है पस छोड़ना ही त सारा थोड़ी नहीं हटाने अगर आधी तरफ से भी मानके चलिए आपने हटा दिया तो आधी जड़ी इदर से सारी ग्रोथ कर जाएंगी भले ही आपसको स्टार्टिंग आप कर रहे हैं आपको इसा लग रहा है कि आपसे काम नहीं हो पाएगा तो पूरा मत अटाई इतना से भी आप चाहिए यूज कर सकते हैं हलाकि मैं तो कमी यूज करती हूँ कमल के पौधे वगर लगाने के लिए स्मिट्टे का इस्तेमाल कीजिए बहुत सारे पौधे ऐसे होते हैं जो चिकनी मिट्टे में काफी अच्छे चलते हैं और देखे फ्रेंट्स इस तरीके से हमा से रखा हुआ थोड़ा सा इंतजार जरूर किया और अब इसके उपर मैं जो लगाती नों फंगी साइड लगाती है तो फंगस का डर रहता है तो बारिशों में आप इस पे थोड़ा सा जो है फंगी साइड आप डाल देंगे फिर आपके साथ इसमें फंगस की भी पॉड़ी तरह से सुरक्षित रहेगा और आप इसे वेल्डरेंज साइल प्रपेर कीजिए और गंबले में लगा दीजिए बस लाने के बाद मैंने आठ दिन इस पौधे को रखा था और देखिए बिल्कुल हेल्दी हो गया तो इस तरीके से आप चाहें तो थोड़ा सा र लगाने वाली हूं और यह देखिए एपसम सॉल्ट है इसकी एक वाटरिंग आप कर दीजिए फिर उसके बाद में पौधा आपका पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा यह चोटा सा प्रॉसेस था आप इसको करिए देखिए हम पौधे खरीते हैं और हम चाहते भी हैं कि आए थे तो अलाकि मुझे देखके लग रहा था कि पौधे ठीक हो जाएंगे और देखिया प्लांट एकदम सुरक्षित है और बिल्कुल हेल्दी हो गया है तो इसलिए कहते हूं कि थोड़ा सा पेशन्स जरूर रखिए और इस तरीके से थोड़ा सा रूट डाउं को लू पीज लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेर कीजिए थैंक यू